हेलो दोस्तों, welcome Technical Anis में एक बार फिर से हम आपके लिए एक वीडियो लाए हैं जिसका टॉपिक है कि IMO में आप चैनल कैसे क्रिएट करते हैं। तो गाइस, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप चैनल कैसे क्रिएट कर सकते हो वॉइस क्लब के लिए, वो भी आप होस्टिंग करने के लिए। जैसे आप लाइव broadcasting करते हो वॉइस क्लब में, होस्टिंग करके पैसे कमाते हो, तो मैं आपको यही बताऊंगा कि आप चैनल से कैसे लाइव जा सकते हैं, साथ में आप चैनल कैसे क्रिएट करते हैं। तो इन विषय, इस टॉपिक पर मैं आपको चर्चा करने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से, और हमारे वीडियो के साथ आप बने रहें क्योंकि हम आपको कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ बताने वाले हैं कि आप कैसे चैनल से लाइव जाते हैं, साथ में आप अपने लाइव broadcasting को कैसे मैनेज करते हैं, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है या न्यू विजिट की हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस मैं स्टार्ट करता हूं और मैं बताता हूं कि IMO पे आपको चैनल कैसे क्रिएट किया जाएगा, वो भी आसानी के साथ। आपको क्या करना होगा साथ में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि आप लाइव broadcasting चैनल से कैसे कर सकते हैं, और साथ में ये भी बताऊंगा कि मैनेज कैसे करें चैनल में, म्यूट अनम्यूट वगैरह रिमूव, अगर कोई एब्यूजिंग करता है उसे रिमूव भी कैसे करें। तो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस इसकी बिल्कुल न करें और पूरी तरह से वीडियो देखें ताकि आपको हर एक एक स्टेप बाय स्टेप करके समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि आप एक नॉर्मल आईडी से चैनल बना करके broadcasting करके पैसे कमा सकते हो, वो भी आसानी के साथ। वॉइस क्लब में आप broadcasting करके चैनल बना सकते हो और साथ में वहाँ पर लोगों से बातें करके पैसे कमा सकते हो। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो भी update Aaya Hai IMO का, वो सिर्फ आपको सिंपल IMO में update देखने को मिलता है। तो मुझे सिंपल IMO पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिंपल IMO है, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, ओके गाइज, तो आप हर एक एक स्टेप को फॉलो करें। उसके बाद मुझे वॉइस क्लब के चिन्ह या लोगो पर क्लिक करना होगा। वॉइस क्लब के लोगो यहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पे वॉइस क्लब का एक बना हुआ निशान, इस पर मुझे क्लिक करना होगा।
तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और याद रहे कि आपके पास कोई भी किसी तरह का वॉइस रूम का ऑनरशिप वाला, मतलब कोई भी ग्रुप आपके पास ना हो वॉइस रूम वाला, तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि ऐसा ग्रुप आपके पास ना हो जिससे कि आपको यहाँ पर चैनल क्रिएट करने में प्रॉब्लम आ सकता है। यहाँ पर आप वॉइस क्लब के लिए चैनल क्रिएट करना चाहते हैं जिसमें आपको वॉइस रूम बन जाता है, तो गाइज़ ये ध्यान रखें। तो यहाँ पे क्या करना होगा, इस पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अगर आपका ऑलरेडी कोई ग्रुप में आप हो या फिर कोई ग्रुप में एडमिन हो तो यहाँ पर एक माई रूम का ऑप्शन दिखेगा जिसमें आपको बहुत सारा ग्रुप दिखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर मेरे पास इस आईडी में कोई भी ग्रुप नहीं है, इसलिए यहाँ पर सिर्फ क्रिएट माई रूम का ऑप्शन दिखने को मिल रहा है। तो मुझे क्या करना होगा, क्रिएट माई रूम पर क्लिक करना होगा। तो चलिए गाइस मैं दिखाता हूँ क्रिएट माई रूम पर क्लिक करके। तो इस पर मुझे क्लिक करना होगा क्रिएट माई रूम पर। तो देखिए क्रिएट माई रूम पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका चैनल क्रिएट हो चुका है गाइस। उसके बाद यहाँ पर ओके के बटन पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका चैनल बनकर तैयार हो गया। साथ में यहाँ पर आप, आप चाहोगे तो नेम भी चेंज कर सकते हो या टॉपिक भी लगा सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि कैसे नेम चेंज कर सकते हो, साथ में टॉपिक भी लगा सकते हो। तो फर्स्ट में आप ग्रुप नेम जो होता है वो आपको यहाँ से चेंज करना है, टेक रूम के पर क्लिक करना है। उसके बाद सेटिंग पे जाना है, फिर ग्रुप नेम कुछ भी रख दो आप। चलिए मैं कुछ भी रख देता हूँ group name world of technology. Okay, मैंने वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी रख दिया है, टेक्नोलॉजी का दुनिया, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास कोई टॉपिक है जिससे आप जिस टॉपिक पर चर्चा करना चाहते हैं वो टॉपिक आपको यहाँ पर ऐड करना है। इस इस पर क्लिक करें, उसके बाद टॉपिक लिखें। तो गाइस यहाँ पर आपको टॉपिक डालना होगा। तो यहाँ पर टॉपिक आप कैसे डालोगे, तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पर एक लिख देता हूँ शेर शायरी एंड सिंगिंग। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देखिए टॉपिक मेरा चेंज हो चुका है। यहाँ पर शेर शायरी एंड सिंगिंग हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं एक ग्रुप नेम जो वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी मैंने ग्रुप नेम दिया है, जो कवर मेरा जो नेम है इस चैनल का, तो उसका मैंने नेम दिया। और फिर बार बार जब भी आप ओपन करोगे तो टॉपिक साथ में ग्रुप में भी चेंजिंग ला सकते हो, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है।
बट यहाँ पर टॉपिक हमेशा आपको चेंज करना होगा। शेर शायरी एंड सिंगिंग है, इसी पर क्लिक करके आप टॉपिक जो भी है यहाँ पर लिख सकते हो। तो यहाँ पर टेप टॉपिक भी लगा सकते हो। तो मैं यहीं पर रहने देता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप मैनेज करते हो, म्यूट अनम्यूट कैसे करते हो। गाइस पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पर जो सीट लॉक करते हैं, अगर कोई मेंबर मतलब आप नहीं चाहते हो ऊपर लेना तो आप यहाँ पर सीट लॉक करके रख सकते हो। तो सीट लॉक कैसे करें, तो किसी भी सीट पर क्लिक करें। तो चलिए मैं नाइन नंबर पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद लॉक माइक के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो वो लॉक हो जाएगा। ओके, ये लॉक हो जाएगा, फिर यहाँ से अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए गाइस आज मैं बताता हूँ कि किसी भी मेंबर को आपको ऊपर लेना है तो क्या करना पड़ेगा। जैसे भी कोई भी मेंबर आपके वेटिंग लिस्ट में दिख रहा है तो आपको कैसे ऊपर लेना, तो आपको क्या करना होगा कि इस मेंबर पे आपको क्लिक करना होगा। सबसे पहले आपको ऊपर लेने के लिए इस मेंबर को पर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद मुझे क्या करना होगा, एरो ऊपर की तरफ जो एरो जा रहा है उस पर क्लिक करना होगा गाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ एरो देखने को मिल रहा है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उनके पास इनवाइट जाएगा, फिर क्या करेंगे वो ऊपर इनवाइट पर ज्वाइन होंगे, वो ऊपर आ जाएंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ऊपर आ चुकी है। और गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो एक मेंबर के आने के बाद फिर कितने सारे मेंबर आ चुके हैं। तो चलिए मैं इसी पर एक्सपेरिमेंट करके आपको दिखाता हूँ कि क्या करना चाहिए। अगर मान के चलिए कि इस बंदा, ये बंदा आपके ब्रॉड पर गाली गलौज कर रहा है तो आपको क्या करना है, तो आपको कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, उस पर क्लिक करना है। ओके, इस पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट के सब पहले जो एक एरो के निशान दिख रहा है, मतलब दाएं साइड की ओर एरो के निशान देखने को मिल रहा है, तो इस पर मुझे क्लिक करना होगा। ओके, तो इस पर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इस पर मैं जैसे क्लिक करूँगा तो वो यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद अगर ये मेंबर को इसको नीचे फेंकना है तो मुझे क्या करना होगा, इस पर मुझे क्लिक करना होगा। उसके बाद नीचे की तरफ जो एरो दिख रहा है इस पर क्लिक करके मूव कर देना होगा। ओके, उसके बाद ये माइक को मैं बंद कर सकता हूँ। तो इतना आसानी के साथ आप देख सकते हैं ये सारा फंक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। कोई ख़ास इस पर मेहनत भी नहीं है, तो आप आसानी के साथ ये सारा सिस्टम आप कर सकते हो। फिर अगर इसे ऊपर लेना है तो आपको क्या करना होगा, एक को अनलॉक करना होगा, उसके बाद इसे इनवाइट करना होगा ऊपर आने के लिए। ओके, उसके बाद ये बंदा ऊपर आ गया तो इसको क्या करना है, मूव आउट करना है, फिर वो ऊपर आ चुकी है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं किसी को ऊपर लाना है और अगर कोई बंदा ज़्यादा वेटिंग पर लिस्ट पर रखा हुआ तो इसके सामने एक एरो दिखेगा, ठीक है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसके सामने एक एरो दिखता है, इस एरो पर जैसे क्लिक करूँगा वो ऊपर आ जाएगा, एक नंबर पे आ जाएगा। फिर किसी भी सीट को खाली करूँगा, जैसे मान के चलते हैं अनलॉक करता हूँ इसको, ठीक है, तो ये बंदा इस पर आ जाएगा। अगर इसको लेना है तो इसको ऊपर कर देंगे तो देखिए ये ऊपर आ चुका है। फिर इसको मूव आउट करना है तो इस पर क्लिक करके मूव आउट कर सकते हैं और उसके बाद लॉक माइक के ऑप्शन पर लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारा ऑप्शन है, इसे मूव नीचे भी फेंक सकते हैं, फिर इसको लॉक भी कर सकते हैं और इसे अनलॉक भी कर सकते हैं। यहाँ सारा कुछ आपको देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर किसी मेंबर को इनवाइट करना है तो इस पर क्लिक करके इनवाइट टू स्पीक पर क्लिक करके जो भी आपके फॉलोअर्स होंगे आप उसे इनवाइट कर सकते हो। यहाँ पर क्लिक करके आप फॉलोअर्स सबको इनवाइट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पर आपको सारा सिस्टम देखने को मिल जाता है। और अगर गाइस अगर आपको लिंक कॉपी करके किसी को सेंड करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे एरो का निशान देखने को मिलता है। इस एरो के निशान पर आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ कॉपी लिंक को क्लिक करके किसी को बंदा को भी पेस्ट कर देना है। तो ये सब सारा सेटिंग आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है और सारा और कुछ भी नहीं। और गाइस आपको एक ख़ास तौर पे एक बात बताना चाह रहा हूँ कि जो जैसे आप कैसे पता करें कि आप ग्रुप से ऑन किए हैं या फिर चैनल से ऑन किए हैं, तो आपको क्या करना होगा, कैसे आपको देख सकते हैं। तो आपको सिंपली अपने प्रोफाइल पे, अपने ग्रुप के प्रोफाइल पर क्लिक करना होगा। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर मैंने लिखा है वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी, इस पर क्लिक करना होगा। ओके, उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोफाइल के प्रोफाइल का ऑप्शन आया है, उसके बाद मेंबर, उसके बाद फॉलोवर्स, जो भी फॉलोवर्स होगा वो होगा और मेंबर जो भी होगा यहाँ पर शो करेगा। उसके बाद प्रोफाइल, यहाँ पर आप क्लिक करें टेक पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल ओपन हो जाता है। तो इससे पता चल जाता है कि ये मैं चैनल से ही broadcasting कर रहा हूँ। तो ये ख़ास तौर पर आपको बताने की चीज़ थी। ओके गाइस, तो चलते हैं, जो ख़ास ख़ास पॉइंट था मैंने बता दिया। अब अगले वीडियो के साथ हम मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय। अब मैं कट कर देता हूँ।
तो सबसे पहले मुझे क्या करना होगा, रूम को लॉक करना होगा। उसके बाद अपने प्रोफाइल पे क्लिक करके माइक पर क्लिक करना होगा, इसको भी लॉक कर देते हैं। फिर इस कट के निशान पे क्लिक करके लिव के ऑप्शन पर लिव हो जाना होगा। ओके, अब जो भी ग्रुप आपका होगा ये यहाँ पर माई रूम का ऑप्शन यहाँ पर शो करेगा। देख सकते हैं यहाँ माई रूम का ऑप्शन एक शो कर दिया। जो आपका चैनल जो फर्स्ट में देखने को मिल रहा है ये आपका चैनल है। ओके, तो चलिए बाय बाय, टेक केयर।